नमस्कार। आत्मविश्वास जीरो हो गया है, मन में कॉन्फिडेंस बिल्कुल खत्म हो चुका है। अब क्या करें? आप खुद को पता है कि जब कोई कार्य करते हैं, जब कोई वर्क अपने हैंड में लेते हैं, तो जब कॉन्फिडेंस नहीं होना तो वो कार्य सक्सेस नहीं होता। जब मन में आत्मविश्वास नहीं है, जब मन में जोश जुनून नहीं है ना, तो वह वर्क आपका सक्सेसफुल नहीं होगा। तो टूटे हुए आत्मविश्वास को कैसे जगाएं? मन में आत्मविश्वास का दिया बुझ चुका है, चारों तरफ घोर अंधेरा छा रहा है मन में, तो अपने हार्ट में एक कॉन्फिडेंस रूपी दिया कैसे जलाएं? क्या करें कि कॉन्फिडेंस वापस वही कॉन्फिडेंस पैदा हो? तो ये छह वर्क आप कर लेना, आपके अंदर वापस वही कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाएगा, आप वापस आत्मविश्वास से लबरेज हो जाओगे। नंबर वन, छोटी छोटी योजनाएं बनाना और छोटी छोटी सफलता पाना। आपके अंदर आत्मविश्वास नहीं है तो आपको एक बड़ा लक्ष्य मत लेना, क्योंकि जब बड़ा लक्ष्य लोगे ना तो उसको पाने के लिए बड़ा टाइम लगेगा, और उस टाइम लगने के लिए आपके पास आत्मविश्वास कहां है? नहीं है। आत्मविश्वास कैसे आएगा? छोटी छोटी योजनाएं बनाओगे, छोटी छोटी सफलता प्राप्त करोगे, वही सफलताओं से आप कॉन्फिडेंस पाओगे। वरना आप शुरू से ही बड़ा लक्ष्य ले लिया, चार या पांच साल दस साल का लक्ष्य ले लिया, अब दस साल के लिए आप कॉन्फिडेंस कहां से लाओगे? आपके पास तो वैसे ही कॉन्फिडेंस जीरो है। शुरुआत में जब कॉन्फिडेंस नहीं है ना, तो छोटी छोटी योजनाएं बनाएं और छोटी छोटी सफलता प्राप्त करें। अग्रिम पंक्ति में बैठिए। आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, बिल्कुल लूज हो चुका है, तो आप बिजनेस मीटिंग में बैठे हो, आप अपने समाज की मीटिंग में बैठे हो, आप अपने दोस्तों के साथ बैठे हो, कहीं पर भी आप बैठे हो, तो अग्रिम पहली पंक्ति में बैठिए। जब आप शुरुआत, बहुत से लोगों को हिचक होती है, अरे यार हम आगे नहीं बैठेंगे यार, हम तो पीछे बैठेंगे, हम तो पीछे बैठेंगे। पीछे बैठने वाले लोग कौन होते हैं? जिनके अंदर कॉन्फिडेंस कम होता है वो बैठते हैं। आपको कॉन्फिडेंस डेवलप करना है तो फर्स्ट पंक्ति में बैठिए, आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस डेवलप होगा, आपके मन में आत्मविश्वास पैदा होगा। थर्ड, नॉलेज। कहते हैं ना कि नॉलेज इज द पावर. अगर आपके अंदर जितना ज़्यादा नॉलेज होगा ना, उतना ही आपको कॉन्फिडेंस आता जाएगा।
अगर आपको कहते किसी विषय पर बोलना है और अगर आपके अंदर नॉलेज नहीं है तो आप क्या बोल पाओगे? आपका कॉन्फिडेंस कैसे आता है? नॉलेज से आता है। अगर आपको किसी विषय पर नॉलेज है ना तो आप कहोगे मैं बोलूंगा पहले। कैसे बोलोगे? नॉलेज के साथ में। और जब नॉलेज होता है तो कॉन्फिडेंस बढ़ता है। तो जितना हो सके रोज नॉलेज अर्न करने की कोशिश करें। रोज एक घंटा आप किसी न किसी विषय पर एक्सपेरिमेंट करें। रोज अगर एक घंटा दोगे ना आप नॉलेज अर्न करने के लिए, तो एक दिन ऐसा आएगा कि आप उस विषय में एक्सपर्ट बन जाओगे और आपका आत्मविश्वास सातवें आसमान पर होगा। फोर्थ, अनुशासन, डिसिप्लिन। विदाउट डिसिप्लिन आप अपने अंदर कॉन्फिडेंस पैदा नहीं कर सकते हो। आपने कोई वर्क लिया है, कोई कार्य लिया है हाथ में, आराम से आलस कर रहे हो, कहीं घूम रहे हो, कहीं आनंद कर रहे हो, वर्क के प्रति आपका ध्यान नहीं है, आप उसके लिए अनुशासन में नहीं हो, तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस कैसे आएगा? How can you create confidence in your heart? You can't do nothing, you will be zero. Why? Because you are not in a discipline. तो सबसे पहले अनुशासन में रहना सीखिए। अपना हर वर्क टाइम पर पूरा करिए। सुबह उठना, बैठना, नहाना, ऑफिस का वर्क करना है, घूमना फिरना, हर वक्त का समय दीजिए। अनुशासन में रहिए, नहीं ये कार्य मुझे इस टाइम पर पूरा करना तो करना है। यही अनुशासन आपको कॉन्फिडेंस डेवलप कराएगा। फिफ्थ, पच्चीस फीसदी तेज चलिए। जो नॉर्मल चलते हैं ना उन लोगों से आप थोड़ा तेज चलिए, पच्चीस फीसदी। मैं आपको दावे के साथ कह रहा हूं, आप थोड़ा तेज चलोगे ना तो आपके मन में कॉन्फिडेंस पैदा होगा और एक आपके मन में आपको एक स्ट्रोंगनेस पैदा होगी। नहीं यार, आप चल के देखना, थोड़ा तेज चल के देखना, पच्चीस जो लोग चल रहे हैं उनसे थोड़ा सा आप तेज चल के देखना, आपको खुद को कॉन्फिडेंस महसूस होगा। आपको लगेगा नहीं यार हाँ मैं हूं। तो थोड़ा तेज चलिए। ये छोटी सी बात है लेकिन आप फॉलो करके देखना, आपको खुद को फील होगा। सिक्स, पच्चीस फीसदी धीरे बोलिए। जो दूसरे लोग बोलते हैं ना तेज, उनसे आप थोड़ा धीरे बोलिए। अगर आप तेज तेज बोलोगे ना तो सामने वालों को समझ में नहीं आएगा आप क्या बोल रहे हो, और आप में भी बात को जल्दी जल्दी खत्म करने की रहेगी तो आपका कॉन्फिडेंस लूज होता जाएगा। धीरे धीरे बोलिए, सामने वालों को समझ में आएगा और आपका भी कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा। जो नॉर्मल तेज बोलते हैं उनसे थोड़ा आप धीरे बोलिए। तो ये सिक्स पॉइंट है जो आपको जानने चाहिए। अगर आपका कॉन्फिडेंस बिल्कुल जीरो हो गया है, बिल्कुल शून्य हो गया है, तो आपका कॉन्फिडेंस इन चीजों से बढ़ जाएगा।